Hey guys, welcome back to teams for win YouTube channel. इस वीडियो में हम प्रीव्यू कर रहे हैं C P L twenty twenty का जो है फाइनल मैच होने वाला है Saint Lucia Kings versus Saint Kitts and Nevis Patriots के बीच में। वेन्यू में कोई चेंज नहीं है, बस स्टैट्स में थोड़े बहुत चेंजेस हैं। वैसे बेसिकली ऑलरेडी दो मैचेस इस सीजन मैंने कवर किए हैं इनके, बेसिकली इस प्लेटफॉर्म पे ही मैंने कवर किए थे। सो आपको लगभग लगभग अंदाज़ा हो गया होगा कि कौन से प्लेयर्स कब ट्राई करने हैं, लेकिन एक बार रिवीजन कर लेते हैं फटाफट से कि क्या कुछ हो सकता है, because बहुत ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं होंगे। हाँ, एक एक्स्ट्रा एडेड प्रेशर ज़रूर होगा कि ये फाइनल्स हैं और यहाँ पे गलती हो गई, छोटी भी हो अगर गलती हो गई तो पूरा जो यहाँ पे जो इतना मेहनत किया है वो सारा जो है यहाँ पे आ, उसका रायता फैल जाएगा। <laughs> तो ये चीज़ें होती हैं जो फाइनल में में भी जो है यहाँ पे सारे जो प्लेयर्स होते हैं उनके आ, अंदर दिमाग में जो है चलती रहती हैं। तो ये सब चीज़ें हम आगे डिस्कस ज़रूर करेंगे वीडियो में। बीच में स्टैट्स के ऊपर मेन फोकस रहेगा, तो उसके बेसिस पे हम अपनी टीम कैसे बिल्ड कर सकते हैं, ग्रैंड लीग स्मॉल लीग के लिए चॉइसेस क्या होंगे, ये सारा जो है आपको मैं शो करने वाला हूं। तो ज़रूर जो वीडियो को देखना और एंड तक देखना बिना स्किप करे, और अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगता है एट the end तो ही लाइक करना, और चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब कर लेना, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा जो है आ, अच्छा साबित हो सकता है इन फ्यूचर। और एक छोटा सा रिमाइंडर दे दूं कि जो मैचअप्स मैं डालता हूं, यानी जो बैटल प्लेयर बैटल्स या मैचअप्स जो होते हैं वो मैं इस वीडियो में नहीं प्रोवाइड कर सकता, because Uh, मैं उठा ही सुबह सुबह था और मैच जब ख़त्म हुआ मैं रात का मैच पूरा नहीं देख पाया, सॉरी। लेकिन मैं जितना भी देखा हूँ मेरे को सरफेस के रिगार्डिंग तो आइडिया हो गया। एक पहला वाला मैच मैंने पूरा देखा, then उसके बाद सेकंड वाला मैच मैं मिस कर गया, एक हाफ देखा लेकिन सेकंड हाफ मैं नहीं देख पाया। सो uh, मैं सो गया था। तो सुबह उठ के मैंने स्टैट्स निकाले, then उसके बाद अब वीडियो बना रहा हूँ, तो मैचअप्स नहीं निकाल पाया। सो मैचअप्स मैं ज़रूर निकालूंगा डेडलाइन से पहले ज़रूर। आपको जो है कम्युनिटी टैब पे आप क्या करना, चैनल ओपन करना, चैनल के नाम के ऊपर एक बार आप क्लिक करोगे ना तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा कम्युनिटी करके। ओके, इस वाले सेक्शन पे आपको चेक करना है, हम जो है आपको यहाँ पे इन्फॉर्मेशन दे देंगे। इस वाले सेक्शन पे मैं डाल दूंगा कम्युनिटी टैब में जो मैचअप्स होंगे वो सारे निकाल के। तो आपको क्या करना है, उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा सबसे पहले तो, उसके बाद जो बेल आइकन है उसको ऑल पे सेट करना होगा। इससे ज़रूर जो है आप आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा। हम अगर कोई भी नोट जो है यहाँ पे कम्युनिटी डालते हैं तो आपके जो फीड है उसमें जो है होम फीड में आ जाएगा वो। और जो आपको हम गिव अवे प्रोवाइड कराते हैं, और इस वाले वीडियो में भी जो है आपके लिए गिव अवे होगा, मैं भी कुछ और अलग हटके भी गिव अवे कर दे, तो सारे जो अपडेट्स होंगे गिव अवे के रिगार्डिंग और जो टीम्स होंगी फाइनल टीम्स जो हमारी लाइनअप्स आने के बाद होती हैं, तो वो जो है आपको telegram पे मिलेंगे, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में और पहला कमेंट में पिन किया है, वहाँ से ज़रूर पहुँच जाना। दूसरा कहीं और मेथड नहीं है। और ये हमारा ऑफिशियल चैनल है, अगर नाम सर्च करके आना चाहते हो तो ये वाला देख लो, फुटबॉल क्रिकेट फैंटेसी एक्सपर्ट, तो ये वाला सर्च करके आपको ज़रूर जो है आना है। और हमारे सब्सक्राइबर जो है एग्जैक्टली इतने हैं, इसके आसपास ही होंगे जब आप ज्वाइन करेंगे, तो ज़रूर जो है देख लेना। बहुत सारे फेक चैनल्स हैं तो कहीं पे मत जाना, लिंक से आ जाओ तो सबसे बेटर रहेगा।
Okay, so with that being said हम आगे बढ़ते हैं। प्री मैच नोट्स आपके सामने आप देख ही सकते हैं, दोनों टीम्स ने कैसे क्वालिफाई किया वगैरह वगैरह, ये सब मैंने यहाँ पे थोड़ा बहुत एक्सप्लेन किया है, तो ये चीज़ें ज़रूर जो है देख लेना। वेदर इन्फो की बात करता हूँ तो सत्ताईस डिग्री सेल्सियस के आसपास का टेम्परेचर है और यहाँ पे कुछ ज़्यादा जो है बड़े रेन के चांसेस जो है यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलेंगे। हल्का फुल्का है लेकिन बहुत बड़ा रेन का चांसेस कहीं पे भी देखने को नहीं मिल रहा है। सो I hope कि यहाँ पे जो है बारिश दूर ही रहे मैच से, पूरा मैच हो जाए, और because अब जब बारिश हो जाता है तो मैच का सारा मज़ा किरकिरा हो जाता है और ना ही फैंटेसी के लिए कुछ अच्छा है इसमें। तो ज़रूर जो है हम होप करते हैं कि बारिश ना ही हो। आ, फिर भी एक बार जो है वेदर रिपोर्ट वगैरह देख लेंगे मैच से पहले, थोड़े देर पहले, एक घंटा पहले फोरकास्ट सही से मिल जाएगा। ओके, पिच रिपोर्ट की मैं बात करता हूँ तो लास्ट मैच में ना यहाँ पे बिल्कुल रन फेस्ट चला था और लगभग लगभग एक सौ अस्सी का स्कोर चेज हो गया। एक मैच में डिफेंड हुआ, वहाँ पे थोड़ा बहुत चीज़ें अलग हुई, वो क्या थी वो मैं आपको ज़रूर बताऊँगा। सो, यहाँ पे रन के लिए बहुत अच्छा कंडीशन है और जो अभी फाइनल्स के लिए, जो सेमीफाइनल के लिए विकेट यूज़ किया गया वो काफ़ी बढ़िया है। मेरे को देख के अच्छा लगा कि एक फ्लैट विकेट एक अच्छा सरफेस जो है प्रोवाइड कर रही है वेस्ट इंडीज़ क्रिकेट, जो कि यहाँ पे सेंट किट्स की जो क्रिकेट है वो बहुत अच्छा जो है यहाँ पे सरफेस बना के रखें। तो फाइनल्स के पर्सपेक्टिव से बहुत अच्छा विकेट है, रन्स अच्छे खासे बन सकते हैं, बॉलर्स भी गेम में रहेंगे, लेकिन खास करके बैट्समैन के लिए ज़्यादा हेल्प विकेट पे अवेलेबल है। सत्तर मैचेस खेले गए हैं जिसमें से सैंतीस टाइम्स जो है बैटिंग सेकंड करने वाली टीम्स ने विन किया, यानी चेजिंग करना इस वेन्यू पे थोड़ा बहुत फेवरेट रहेगा। लेकिन टीम्स के रिगार्डिंग टीम्स का जो आ, मतलब जो स्ट्रेंथ एंड वीकनेस है उसके ऊपर भी बात करना पड़ेगा। अब देखो जो रिसेंट मैच खेला है ना वहाँ पे सेंट लूसिया किंग्स ने दो सौ पाँच बनाया था और जो है यहाँ पे एक सौ चौरासी, बेसिकली ये ऊपर नीचे है मैचेस, मैंने यहाँ पे जो है ऊपर नीचे इसको अपडेट किया है। सो एक चीज़ जो जो मोस्ट रिसेंट मैच होगा वो ये वाला होगा। ओके, सो ये वाला मैच है गयाना अमेज़न वॉरियर्स के अगेंस्ट एक सौ अठहत्तर का टोटल चेस करके विन किया था Saint Kitts and Nevis Patriots ने। मैं जब भी भी Saint Kitts and Nevis Patriots का वीडियो बना रहा हूँ इस वेन्यू पे, हमेशा कहता हूँ कि इस वेन्यू पे इनको रोकना चेस करते हुए खास करके बहुत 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 मुश्किल है, लेकिन वो काम किया हुआ है ऑलरेडी सेंट लूसिया किंग्स ने भी, ट्रिनबैगो नाइट राइडर्स ने भी किया। तो ये सारी चीज़ें हैं जो इनके रिगार्डिंग थोड़ा बहुत जो है इनके फेवर में नहीं गई हैं, लेकिन ओवरऑल मैं ये ज़रूर कह सकता हूँ होम वेन्यू पे खेल रहे हैं Saint Kitts and Nevis Patriots, तो इनको कहीं से भी आप अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते। लास्ट मैच के परफॉर्मेंस के बाद तो बिल्कुल ही नहीं कर सकते। और आप सेंट लूसिया किंग्स वाला मैच भी अगर ऑब्जर्व करेंगे, क्या यहाँ पे जो है अलग हुआ जिसके चलते डिफेंड हो गया टोटल। पहला तो दो सौ पाँच बना है, बहुत बहुत बड़ा टोटल हो सकता है, एक सौ नब्बे प्लस एक सौ पचानवे प्लस, मतलब नियर टू इम्पॉसिबल चेज करने के लिए। ओके, सो ये चीज़ है, दो सौ पाँच बनाया, ये यहाँ पे बड़ा टोटल था। ट्रिनबैगो चेज नहीं कर पाया, एक सौ चौरासी तक वो भी पहुंच गई, यानी एक सौ अस्सी तक का टोटल यहाँ पे आराम से चेज हो रहा है, दोनों मैच में हो गया। सो पॉसिबल है कि यहाँ पे दो सौ का भी टोटल चेज हो जाए, क्योंकि सेंट किट्स चेज बहुत अच्छा करते हैं, सेंट लूसिया किंग्स डिफेंड अच्छा किया है। सो मैं ये अब जब भी सेंट लूसिया किंग्स के नीचे आपको मैच मैं दिखाता हूँ बेसिकली, तो चलिए अभी देख लेते हैं।
तो सेंट किट्स वाले मैचेस के ऊपर फो, फोकस करेंगे और लूसिया किंग्स वाले। सेंट लूसिया किंग्स एक सौ नब्बे बनाया, बारबाडोस रॉयल्स एक सौ इक्यानवे चेज कर लिया। ओके, अब यहाँ पे क्या अलग हुआ, एक सौ नब्बे का टोटल था, चेज हो गया। इनके बॉलर्स उतने खास नहीं है कि आप यहाँ पे जो डिफेंड करके एक सौ साठ प्लस का टोटल भी यहाँ पे जो है डिफेंड कर लेंगे। अब उससे पहले Saint Kitts and Nevis Patriots ने एक सौ उनसठ का जो है यहाँ पे टोटल में भी चेस किया और अगेंस्ट ट्रिनबागो नाइट राइडर्स और मैच को विन किया with eight wickets. Last match में जो है यहाँ पे सेवन विकेट से विन किया, इस बार एट विकेट्स, बहुत बड़े टोटल्स भी आराम से चेस कर रहे हैं। ओके, उससे पहले अगर देखते हो सेंट लूसिया किंग्स ने एक सौ पचहत्तर बनाया था बारबाडोस रॉयल्स के अगेंस्ट, जो यहाँ पे मैच को डिफेंड किया और मैच को विन किया चौदह रन से। समझ रहे हो। यहाँ पे आगे आप एक जो चीज़ है, विकेट्स पूरे नहीं निकाल रहे हैं सेंट लूसिया किंग्स, कहीं पे भी ऑल आउट नहीं कर रहे सेकंड इनिंग वाली टीम को। और इस बार जो डिफेंड किया है सेंट किट्स के अगेंस्ट, वो वाले मैच में भी ऑल आउट नहीं किया था, नौ विकेट निकाले थे, लेकिन ओवर्स जो है पे खत्म हो गए थे। मे बी एक जो है यहाँ पे मे बी रिटायर्ड हट थे, I guess जो भी प्लेयर थे वो रिटायर्ड हट थे, हिटमायर I guess, या मे बी कोई एक प्लेयर थे जो रिटायर्ड हट थे, उसी के वजह से जो है वो मैच को नौ विकेट पे ही रोकना पड़ा था। Then देखो सेंट लूसिया किंग्स ने जो है यहाँ पे दो सौ ग्यारह अलाउ किया था जमैका तलवास को पहला इनिंग में, बहुत बड़ा रन जो है खर्च किया, उसके बाद बना नहीं पाए, एक सौ छप्पन पे ऑल आउट हो गए। सेंट लूसिया किंग्स इस वेन्यू पे चेज नहीं कर सकते, मैं इतना ज़रूर सर्टन हो सकता हूँ, क्योंकि आ, उनकी चेजिंग लाइनअप नहीं है, उनकी बैटिंग फर्स्ट और जो है थोड़े बहुत अच्छे बॉलर्स हैं, सेकंड इनिंग में ओवर्स जो है वो अच्छी खासी इकोनॉमी के साथ डाल सकते हैं। Then उसके अलावा कुछ खास उनके मैचेस नहीं है दोनों टीम्स के बीच में, आ, जो भी हुए मैचेस वो नीचे डिस्कस करेंगे। अब दस मैचेस में पर्टिकुलरली बॉलर्स ने क्या किया विकेट पे, एक सौ अट्ठाईस विकेट यहाँ पे बॉलर्स ने निकाले, यानी अच्छे अमाउंट में विकेट्स मिल रहे हैं। और जो है पेसर्स बहुत ज़्यादा डोमिनेंट हैं, तो ये चीज़ आपको देखने को मिलेगी। और स्पिनर पे, पेसर का रेशियो भी जो है लगभग स्क्वाड्स में वही होता है, दो तीन का रेशियो लेके चलते हैं, तो थोड़ा बहुत पेसर ज़्यादा विकेट निकालेंगे ही, काउंट में ज़रूर ज़्यादा आएगा। पहला इनिंग में स्पिनर बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये चीज़ आपको हमेशा बता रहा हूँ कि लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर, खास करके लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर और लेग स्पिनर भी, लेकिन लेग स्पिनर सेकंड इनिंग में भी इंपॉर्टेंट हो जाएंगे, लेकिन पहला इनिंग में खास करके फिंगर स्पिनर्स के ऊपर फोकस करो, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स या ऑफ ब्रेक जो भी हो, डिपेंडिंग अपॉन बैटिंग स्टाइल कैसी है, बैटिंग ऑर्डर में कैसे जो है पे बैट्समैन है, उसके अकॉर्डिंगली डिसाइड करना कि कौन सा बॉलर रखना है। फिंगर स्पिनर जरूर पहला इनिंग में फोकस करो। सेकंड इनिंग में पेसर बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। पेसर जितने भी है आप भर सकते हो अपनी टीम में, ग्रैंड लीग में ना छः बॉलर्स के साथ ज़रूर ट्राई करना, because दिख, दिख तो विकेट वैसा ही रहा है कि रन बनेंगे, क्या प्रॉबेबिलिटी है कि यहाँ पे जो है कुछ और भी हो सकता है। ओके, आपने ऑलरेडी थ्रू आउट the जो है सीरीज़ देखा हुआ है क्या हुआ है पूरा, जो है यहाँ पे आपको ऑलरेडी पता है। सेंट लूसिया किंग्स ने इक्कीस मैचेस इस विकेट पे खेल, इस वेन्यू पे खेल रखे हैं बेसिकली। यहाँ पे आठ मैचेस जीते, ग्यारह मैचेस लॉस की, यानी रिकॉर्ड इनके फेवर में ज़्यादा अच्छा नहीं है। और रिसेंट जो मैच खेले हैं उनके ऊपर थोड़ा फोकस करना।
अब मैं जो चीज़ें बता रहा हूँ ये जो है आपको हल्का जो है यहाँ पे बिल्कुल जो है हल्के से दिमाग में रख लेनी है, कोई ज़्यादा यहाँ पे कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें नहीं करूँगा। चार पांच नाम बता रहा हूँ, दो दो बेसिकली दोनों टीम से मिला के चार पांच नाम होंगे, आपको ज़रूर जो है यहाँ पे आ, पता चल जाएगा कि क्या कुछ ट्राई करना है। अब देखो डेविड वीजे, डेविड वीजे ने दस विकेट निकाले बेसिकली जब से आए हैं, दो तीन मैचेस ही खेले हैं, दस विकेट निकाले। कैसे? दोनों सेकंड इनिंग में निकाले, पांच पांच विकेट निकाले, दोनों बार सेकंड इनिंग में निकाले। सो सेकंड इनिंग में मे बी वीजे के ऊपर रिस्क ले सकते हो, लेकिन पहले इनिंग बॉलिंग करे तो I don't know क्या हो सकता है, क्योंकि अभी तक इस वेन्यू पे रिकॉर्ड्स नहीं है, ना ही जो यहाँ पे कुछ खास परफॉर्मेंस है। सो सेकंड इनिंग में ही ट्राई करना, अगर करना है तो सी वी सी मैं बता रहा हूँ, तो ज़रूर ट्राई करना। आप ग्रैंड लीग के लिए भी हो सकते हैं, स्मॉल लीग के लिए भी हो सकते हैं, आप डिपेंड डिपेंडिंग अपॉन you. अब कीमो पॉल, ये भी जो है सेकंड इनिंग के बॉलर हैं। सेकंड इनिंग में जब भी बॉलिंग करेंगे तो तीन विकेट एक बार निकालें, एक बार दो विकेट निकालें लास्ट मैच में, बेसिकली टेलेंडर कहते हैं, लेकिन ओके, लेकिन निकाले जरूर हैं। तो कुल मिला के पांच विकेट दो मैच में सेकंड इनिंग में आए हैं। तो कीमो पॉल, डेविड वीजे, ये दो प्लेयर हैं जो सेकंड इनिंग में आपको ट्राई करना है। पहला इनिंग के लिए मैं यहाँ पे जो है जो नाम बेसिकली मैं ज़्यादा रिकमेंड तो नहीं करूँगा, लेकिन आप ज़रूर ट्राई कर सकते हो। जिवॉर रॉयल, ये प्लेयर है जो फिंगर स्पिनर है और ऑर्थोडॉक्स बॉलिंग कराते हैं, और पहला इनिंग में जब बॉलिंग कराएंगे ज़रूर ट्राई कर लेना। और वैसे अगर पहला इनिंग की बैटिंग की बात निकली है तो डुप्लेसी एक प्लेयर हैं जो आप जरूर बैटिंग से जरूर ट्राई करना, because ये पहला इनिंग में जब भी बैटिंग करेंगे तो ज़रूर अच्छा करेंगे, सेकंड इनिंग में भी अच्छा करते हैं। बेसिकली ऐसे नॉकआउट मैचेस, फाइनल मैचेस, ये बहुत बढ़िया बैटिंग करते हैं। सो ये मेरे को पर्सनली बहुत अच्छे लगते हैं बैटिंग करते हुए। अब खेलेंगे क्या नहीं ये देखने वाली बात है, because semifinal जैसा मैच था वहाँ पे भी नहीं खेल पाए ग्रॉइन इंजरी के चलते, तो क्या होगा इस मैच में ना खेले तो आपको तो डिसाइड करना है कि टॉस के बाद ही लाइनअप आने के बाद आपको पता चल जाएगा। ओके, उसके अलावा chase, batting first batting second दोनों सिनेरियो में थोड़े थोड़े अच्छे रन्स बनाए हुए हैं, बॉलिंग से एक आध विकेट निकाले हैं, कभी तीन विकेट निकाले थे, तो ओवरऑल जो है परफॉर्मेंस इनका है। उसके अलावा जो कंसिस्टेंट विकेट टेकर रहे हैं वो है वहाब रियाज। हर मैच में एक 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 विकेट मिलेगा, तो क्या पता आज के मैच में थोड़ा ज़्यादा निकल जाए। सो, हर मैच में है ये नाम आपको कंसिस्टेंटली देखने को मिल रहा है, ये तो आपको यहाँ पे ऑलरेडी पता चल रहा होगा, ऑन पेपर देख के ही सारा जो है यहाँ पे पता चल रहा होगा। केसरिक विलियम्स नहीं खेल रहे हैं, वरना मैं ज़रूर रिकमेंड करता हूँ उनको ट्राई करने की, because बहुत बढ़िया बॉलर है, इस विकेट पर खास करके बहुत अच्छा काम किया है, because Saint Kitts के लिए बहुत सीजन, वो दो सीजन में भी खेल चुके हैं। Then उसके बाद छत्तीस matches Saint Kitts and Nevis Patriots इस वेन्यू पे बहुत ज़्यादा मैचेस खेल रखे हैं, एक्सपीरियंस अच्छा खासा है। सत्रह सत्रह मैचेस यहाँ पे जो दोनों बैटिंग करते हुए बैटिंग फर्स्ट बैटिंग सेकंड जीते हुए हैं, तो रिकॉर्ड तो उतना जो है यहाँ पे आप एक्यूरेटली तो नहीं है किसी एक साइड पे, लेकिन फेवरेट क्लियर कट फेवरेट होने वाले हैं अगर चेस करे तब, और पहला बैटिंग करे तो मे बी हो सकता है जो इस सीज़न एक मैच में हुआ वो वाला रिपीट हो सकता है प्रोबेबिलिटी। सेंट लूसिया किंग्स यहाँ पे डिफेंड भी जो यहाँ पे चेस भी कर ले, because छोटे टोटल पे आउट करेगी तो ज़रूर जो चेस किया जा सकता है सेंट लूसिया किंग्स की तरफ से भी। लेकिन ओवरऑल अगर एक सौ अस्सी नब्बे प्लस का टोटल बना दिया अगर कहीं पे Saint Kitts and Nevis Patriots पहला बैटिंग करके भी, तब चेस करना इम्पॉसिबल रहेगा, लगभग near to impossible Saint Lucia Kings के लिए, क्योंकि अभी तक तो देखने को मिला है कि सक्सेसफुली उन्होंने चेस जो टोटल किया है वो मे बी वन सिक्सटी फाइव से नीचे का ही था। ओके, इस वेन्यू पे अभी इस सीज़न का।
रिसेंट जो मैच खेला है गयाना अमेजन वॉरियर्स के अगेंस्ट एक सौ अठहत्तर का टोटल चेस किया था और मैच को विन किया था with seven wickets remaining. Evin Lewis जब भी भी चेस करे ये बंदा आपके लिए बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, प्राइम चॉइसेस में से एक बन जाता है टीम के लिए, तो ज़रूर आप इनको ट्राई करना चेस करते हुए। पहला बैटिंग आप अलग अलग ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल है, ट्राई कर सकते हो। ड्वेन ब्रावो और गेल ने भी रन्स बनाए थे लास्ट मैच में, गेल बहुत अच्छे लग रहे हैं अभी एज ऑफ now, तो देखना होगा इनका I P L कैसा जाता है। सो वो तो अलग बात है, आगे बात करेंगे। सो ये चीज़ है जो आपको ध्यान में रखनी है चेस करते समय। एक और प्लेयर है जो मैं बता रहा हूँ, शर्फिन रुदरफोर्ड। ये प्लेयर है आपको कम गेंदों पर अच्छे खासे रन बना के दे सकता है, तो ज़रूर ये प्लेयर ट्राई करना। आप गेल ले रहे हो, आप अगर लिविस ले रहे हो तो आप इनको ड्रॉप कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। टॉप ऑर्डर अगर चल गया तो इनकी ज़्यादा बैटिंग नहीं आएगी, लेकिन अगर किसी एक या दो प्लेयर को ऊपर से ड्रॉप कर रहे हो तो शर्फिन रुदरफोर्ड ज़रूर ट्राई करना, because ये बंदा आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा उस सिनेरियो में जब आप टॉप ऑर्डर से कोई भी प्लेयर पिक नहीं कर रहे हो या कोई एक प्लेयर या दो प्लेयर चूज करके जा रहे हो, यानी बेसिकली टॉप ऑर्डर आप कोलैप्स कर रहे हो, तो उस सिनेरियो में इनको ज़रूर ट्राई करना। ओके, ये कुछ प्लेयर्स हैं जो परफॉर्म कर चुके हैं विद the bowling. अगर पहला इनिंग की बॉलिंग कर बॉलिंग की बात करता हूँ तो जग्गेसार जो हैं ऑफ ब्रेक बॉलर हैं और पहला इनिंग में फिंगर स्पिनर इंपॉर्टेंट है और इनके रिकॉर्ड्स भी पहला इनिंग में आप देख ही लेना, यहाँ पे पता चल रहा होगा। जब भी भी पहला इनिंग बॉलिंग किया है बहुत बढ़िया काम किया है। सो इसीलिए मैं यहाँ पे पहला इनिंग में जगेसार को जरूर रिकमेंड करूंगा, ट्राई कर सकते हो because ये एक प्लेयर है। डोमिनिक ड्रेकेस हैं जो मैं पर्सनली रिकमेंड करूंगा, आप जरूर ट्राई करो, लेकिन ऑलराउंडर सेक्शन में चार ऑप्शन ही ले पाओगे तो वो कौन से होंगे, पांच में से चार लेने पड़ेंगे, तो डिसाइड आपको करना है। मैं यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन फैबियन एलन ही रखूंगा स्टिल, तो आप अगर चाहते हो तो ड्रैकेस के साथ जा सकते हो। ये जो dream11 ने स्कैम कर दिया लास्ट मैच में, ड्रैकेस को जो यहाँ पे ऑलराउंडर सेक्शन पे डाल के बहुत बहुत ज़्यादा जो है हेडेक क्रिएट कर दिया है। अब उसके अलावा कुछ ज़्यादा प्लेयर्स के ऊपर फोकस तो नहीं करूंगा। पॉल वैन मीकरन थे जो अच्छा कर रहे थे पहला इनिंग में बॉलिंग करते हुए, काफ़ी ठीक ठाक परफॉर्मेंस था। सो ये एक प्लेयर थे जो मैंने ऑलरेडी पहले वीडियोस में कवर किया हुआ है। इस वेन्यू पे Evin Lewis, Chris Gayle, Devon Thomas, Andre Fletcher, Fabian Allen, Dwayne Bravo, ये कुछ प्लेयर्स हैं जो रन बना रहे हैं। मैं लगातार सीरीज में बताते बताते थक गया हूँ कि यही कुछ प्लेयर्स हैं जो इस वेन्यू पर अच्छा कर रहे हैं, तो ज़रूर रिकॉर्ड्स आपके सामने देख ही लेना। वैसे तो केसरिक विलियम्स, रायद अमृत और जो है यहाँ पे ड्वेन ब्रावो, फैबियन एलन और जो है अलजारी जोसेफ, कीमा पॉल, ये कुछ प्लेयर्स हैं जो बॉलिंग से अच्छा कर रहे हैं। तो ये बेसिकली शॉर्ट लिस्ट में Evin Lewis, Chris Gayle, Devon Thomas, Andre Fletcher, ये कुछ चार बैट्समैन हैं और केसरिक विलियम्स, रायद अमृत, ड्वेन ब्रावो, इसमें से जो है यहाँ पे आपको बस ड्वेन ब्रावो ही खेलते हुए प्रोबेबली मिल सकते हैं आज के मैच में। सो ये कुछ है टीम न्यूज़ या टीम प्रीव्यू। मैं यहाँ पे ज़्यादा न्यूज़ के ऊपर फोकस नहीं करता। वैसे की प्लेयर्स में Faf du Plessis, Roston Chase और डेविड वीजे होने वाले हैं। अब क्या डुप्लेसी खेलेंगे ये बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है, सो देखना होगा, प्लेइंग इलेवन आने के बाद पता चल जाएगा। पॉसिबल इलेवन में आंद्रे फ्लेचर और फैफ डुप्लेसी ओपन कर सकते हैं। कॉर्नवल कुछ खास नहीं किया था लास्ट मैच में, देख के मेरे को बिल्कुल ही लगा कि यार ये क्या ही बंदे को खिला रहे हो, बिल्कुल फॉर्म में नहीं है, शेप में नहीं है। I don't know, मैं क्रिटिसाइज नहीं कर रहा हूँ, मैं कुछ ऐसा हेट नहीं देना है, लेकिन भाई नहीं है यार, आप क्यों खिला रहे हो, मतलब ज़बरदस्ती की बैटिंग कराने से कोई फ़ायदा नहीं है। अगर फैफ डुप्लेसी फिट है तो ज़रूर उनको ओपन कराना चाहिए उनके साथ। Then Roston Chase, Mark Deyal, Mark Deyal भाई लास्ट मैच में देख के लग रहा था कि भाई बंदा पूरा मैच्योर क्रिकेट खेला इन्होंने। ओके लास्ट मैच में मेरे को देख के मस्त लगा इनकी बैटिंग। सो ये है। Then उसके बाद David Wiese, Tim David, Tim David थोड़ा बहुत ऊपर आ सकते हैं। ओके बेसिकली मार्क दयाल के बाद ही ये आ सकते हैं। सो टिम डेविड, then उसके बाद Keemo Paul, Kadeem Allen last match में लाए गए थे बॉलिंग के लिए, लेकिन कैचेस से पॉइंट दे दिए इन्होंने, चार कैचेस लिए थे तो कैचेस से पॉइंट दिए, बॉलिंग नहीं कराई ज़्यादा। जिवॉर रॉयल, वहाब रियाज, अलजारी जोसेफ, ये इनके पॉसिबल इलेवन बन सकती है। Saint Kitts and Nevis Patriots की तरफ से की प्लेयर्स में एवन लुइस, ड्वेन ब्रावो और डोमिनिक ड्रेकेस काफ़ी इंपॉर्टेंट, गदर बॉलिंग करा रहे हैं, डेथ में आते हैं जब भी विकेट निकाल के जाते हैं और थोड़े बहुत यॉर्कर्स ऑफ बैलेंस रहते हैं, लेकिन जब स्लो डिलीवरी डालते हैं, मस्त स्लो डिलीवरी है बंदे के पास। तो ड्वेन ब्रावो की नकलची जो है यहाँ पे लेफ्ट आर्म पेसर बन सकते हैं। पॉसिबल ग्यारह में देखा जाए तो Evin Lewis, Chris Gayle open करेंगे, then उसके बाद जॉशुआ डा सिल्वा, then उसके बाद Sherfane Rutherford, Fabian Allen, Dwayne Bravo, Dominic Drakes और नसीम शाह, जॉन रास जगसार, then उसके बाद जो है शेल्डन कोटल, फवाद अहमद। ग्यारह देख के आपको लग रहा है कि पोटेंशियल है प्लेयर प्लेयर्स के पास। अब बस यहाँ पे शेल्डन कोटल थोड़ा बहुत जो है ऑफ ट्रैक लग रहे हैं, ये अगर वापस आ जाए फॉर्म में, नसीम शाह अच्छा कर ही रहे हैं, ड्रैकेस अच्छा कर रहे हैं, ड्वेन ब्रावो अच्छा कर रहे हैं, फैबियन एलन ठीक ठाक कर रहे हैं, फील्डिंग भी बहुत अच्छी कर रहे हैं, जगेसार ने भी काफ़ी अच्छा किया हुआ है, फवाद अहमद रिदम में लग रहे हैं। तो भाई पूरी टीम जो है यहाँ पे अच्छी फ्लो में लग रही है। अब क्रिस गेल भी फॉर्म में आ चुके हैं और डसिल्वा ने भी कुछ रन्स बनाए थे रिसेंट दो मैचेस पहले। सो, सारे प्लेयर्स फॉर्म में हैं इनके, तो अब ये चीज़ जो है दोनों टीम के बीच में डिफरेंस क्रिएट कर सकती है। हेड टू हेड अगर हिस्ट्री की मैं बात करता हूँ तो चौदह मैचेस खेले गए हैं, पैट्रियट्स ने पाँच जीते हैं, सेंट लूसिया किंग्स ने सात मैचेस जीते। ये थोड़ा बहुत जो है स्टैट्स आपको शॉक कर सकता है, क्योंकि यहाँ पे जो आपको चीज़ देखने को मिलेगी, पहला बैटिंग करते हुए सेंट लूसिया किंग्स ने चार मैचेस जीते हैं और तीन मैचेस बेसिकली नेविस ने भी जीते हैं, नेविस पैट्रियट्स ने, लेकिन जो चार मैचेस जीते हैं उनमें से एक सीजन एक मैच जो है इसी सीज़न का है। सो आपको ये चीज़ देखनी पड़ेगी। इस वेन्यू पे सात मैचेस खेले हैं हेड टू हेड में, तीन जो है सेंट किट्स ने जीते हैं और दो मैचेस सेंट लूसिया किंग्स ने जीते हैं और दोनों इस सीज़न के ही मैचेस हैं। ओके सो इसी सीज़न एक बार चेस किया है और एक बार डिफेंड करके विन किया है। वार्नर पार्क इसी वेन्यू पे जो ट्वेंटी ट्वेंटी वन का मैच था, एक सौ अठारह बनाया था Saint Kitts and Nevis Patriots ने पहला बैटिंग करके सेंट लूसिया किंग्स ने चेस किया, आराम से मैच को विन किया छह विकेट से। परफॉर्मेंस आप देखो यहाँ पे कुछ खास नहीं है। सेकंड इनिंग में Fabian Allen, Naseem Shah wickets हैं। पहला इनिंग में बैटिंग करते हुए आपको performance Fabian Allen, Devon Thomas इन्हीं का देखने को मिलेगा। चेस करते हुए सेंट लूसिया किंग्स की तरफ से जो परफॉर्मेंस आया, रस्टन चेज और जो है डुप्लेसी, then उसके बाद कोटाई और डेविड के कुछ रन्स थे, टिम डेविड के रन्स थे। तो बेसिकली यही कुछ है। और पहला इनिंग में Jeavor Royal left arm orthodox bowler हैं और इनके तीन विकेट हैं, और उसके साथ साथ Samit Patel left arm orthodox bowler, इनके भी दो विकेट हैं। So finger spinner again same logic इस विकेट पे <laughs> ये देखने को मिल रहा है आपको। केसरिक विलियम्स, कीमा पॉल और वहाब रियाज के भी विकेट्स हैं। बेसिकली पेसर भी बहुत ज़्यादा पीछे नहीं है, आपने पहले ऊपर स्टैट्स देखा होगा। पहला इनिंग में भी तीस और सैंतीस का है मतलब मार्जिन, यहाँ पे पेसर भी अच्छा खासा कर ही लेते हैं। ओके वार्नर पार्क के इसी वेन्यू का जो मैच है, सेंट लूसिया किंग्स ने बहुत बड़ा इनिंग खेला था वहाँ पे फैफ डुप्लेसी ने तो दो सौ चौबीस बनाया और जो है यहाँ पे उसके अलावा रस्टन चेस के भी रन थे। सेकेंड इनिंग में अलजारी जोसेफ और कीमा पॉल पेसर, तो इन्होंने विकेट निकाले और उसके साथ साथ वहाब रियाज अगेन एक विकेट इनका हर मैच में, और रस्टन चेस भी विकेट्स में आते हैं और केसरिक विलियम्स उस मैच में खेले थे, एक विकेट निकाला था। Saint Kitts and Nevis Patriots जब चेस किया तो भले ही टीम पूरी धराशायी होगी लेकिन लेविस के रन जरूर आए थे और उसके बाद जो है फैबिन एलन, फवाद अहमद दोनों स्पिनर पहला इनिंग में विकेट निकाल रहे हैं। ओके, सो ये होगा Queen's Park Port of Spain. इस वाले मैच में ज़्यादा आपको करंट स्क्वाड से प्लेयर्स तो देखने को नहीं मिलेंगे, सेंट लूसिया किंग्स की तरफ से ही जो भी रिकॉर्ड्स हैं वो हैं। इस मैच को भी सेंट लूसिया किंग्स ने ही विन किया था, छोटा टोटल पे रिस्ट्रिक्ट किया था सेंट किट्स को और परफॉर्मेंस जो है सबकी ठीक ठाक है, कॉर्नवल, चेज और फ्लेचर के कुछ रन हैं। उससे पहले ब्रायन लारा स्टेडियम का मैच है दो हज़ार बीस में, सेंट लूसिया किंग्स ने एक सौ बहत्तर बनाया था, Saint Kitts and Nevis Patriots को एक सौ बासठ पे रिस्ट्रिक्ट किया था और मैच को विन किया था दस रन से। यानी सेंट लूसिया किंग्स डिफेंड भी कर सकते हैं रिगार्डलेस की कौन सा भी वेन्यू हो, लेकिन डिफेंड किया है हेड टू हेड में तो एटलीस्ट ये देखने को मिला है। तो मैं यहाँ पे ज़रूर रिकमेंड करूँगा अगर एक सौ साठ से नीचे का अगर टोटल बनता है, एक सौ साठ बेसिकली एक सौ अस्सी से नीचे का कोई भी टोटल बनता है, सेंट किट्स चेस कर सकती है, पूरे पूरे चांसेस हैं। सेकंड इनिंग की जो भी इनिंग टीम बना रहे हो वहाँ पे ये चीज़ ध्यान रखना कि इनिंग वाइज जब खेलते हो तो एक सौ अस्सी से नीचे को टोटल बने तो सेंट किट्स के फेवर में जा सकते हो, बैट्समैन वगैरह कैप्टन वाइस कैप्टन लेके। लेकिन जब एक सौ नब्बे का टोटल रीच कर ले तो सेंट लूसिया किंग्स, तो आप प्रोबेबली सेंट लूसिया किंग्स की तरफ चले जाओ, क्योंकि डिफेंड करने में अच्छी खासी जो है महारत हासिल कर रखी है सेंट लूसिया किंग्स के बॉलर्स ने। तो बेसिकली ये चीज़ आप कर सकते हो। ओके, then यहाँ पे देखो परफॉर्मेंस में आंद्रे फ्लेचर पहला बैटिंग करते हुए काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे, तो ये चीज़ ध्यान रखना। और मार्क दयाल के बीच बीच में दो इनिंग आए हैं, आपको देखने होंगे। और लास्ट मैच में भी परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया रहा था, अस्सी प्लस रन बनाए, काफ़ी अच्छा देखने को मिला मेरे को, परफॉर्मेंस अच्छा था उनका। रस्टन चेज सेकंड इनिंग में जो है यहाँ पे विकेट निकाल रहे हैं। एविन लुइस और जो है कॉटरल, ये प्लेयर्स हैं जो सेंट किट्स की तरफ से चेस करते हुए देखने को मिले। बेसिकली मिडिल ऑर्डर कोलैप्स होता है हमेशा सेंट किट्स की तरफ से, ये चीज़ जो है आपको ध्यान रखनी है। मिडिल ऑर्डर में ज़्यादा प्लेयर्स अभी जो है पहले जैसे नहीं है। सो वैसे अभी फॉर्म ठीक ठाक है प्लेयर्स का, तो देखना होगा कैसे परफॉर्मेंस डिलीवर कर पाते हैं। ड्वेन ब्रावो आ चुके हैं अभी, शर्फन रुदरफोर्ड भी हैं, तो देखना होगा मिडिल ऑर्डर में कैसा परफॉर्म करते हैं। बेसिकली पहले इनिंग में जगसार के विकेट है, रायद अमृत के विकेट है। उससे पहले Daren Sammy National Cricket Stadium performance आप देख लेना। यहाँ पे जो है Saint Kitts Saint Lucia Kings जो है बीस रन से विन करा, अगेन डिफेंड करते हुए मैच को विन किया। वार्नर पार्क बैसीटेयर का मैच है, सेंट लूसिया किंग्स ने एक सौ अड़तीस बनाया था, Saint Kitts and Nevis Patriots one forty three. छोटा टोटल बना तो चेस कर लिया, आराम से चेस किया। और इस मैच में भी एविन लुइस का चेस करते हुए परफॉर्मेंस है। सो ये प्लेयर्स हैं जो अभी तक के हेड टू हेड रिकॉर्ड्स में जो है देखने को मिले हैं। हेड टू हेड लीडर्स में एविन लुइस जो है बारह इनिंग में तीन सौ तिहत्तर रन बना चुके हैं, इकतीस का एवरेज है। आंद्रे फ्लेचर जो है तेरह इनिंग में तीन सौ उन्नीस रन बना चुके हैं, छब्बीस प्लस के एवरेज के साथ। फैफ डुप्लेसी दो इनिंग में एक सौ बयालीस रन है इनके। Then उसके बाद डिवॉन थॉमस दस इनिंग में एक सौ छियानवे रन, इक्कीस का एवरेज है। रस्टन चेज चार इनिंग में एक सौ छियालीस रन, एक सौ छियालीस का ही एवरेज है, because एक ही बार आउट हुए हैं। रहकीम कॉर्नवल छः इनिंग में सतासी रन बना चुके हैं, सत्रह अठारह के आसपास का एवरेज है और मेरे को नहीं लगता इस मैच में खिलाना चाहिए बेसिकली इनको। बॉलिंग से देखा जाए तो अल्जारी जोसेफ दो इनिंग में छः विकेट, केसरिक विलियम्स सात इनिंग में आठ विकेट, कीमा पॉल दो इनिंग में चार विकेट और जिवॉर रॉयल के भी चार विकेट हैं, रॉस्टन चेज के चार विकेट हैं, फैबियन एलन के भी चार विकेट हैं। शॉर्टलिस्ट करें तो Evin Lewis, Andre Fletcher, Faf du Plessis, Roston Chase, ये कुछ प्लेयर्स हैं जो बैटिंग से अच्छे लगे हैं हेड टू हेड में ओवरऑल मैचेस मिला के। Then Alzarri Joseph और केसरिक विलियम्स है बॉलिंग से, इसमें से केसरिक विलियम्स तो नहीं खेल रहे हैं, बेसिकली स्टार्ट करेंगे या नहीं I don't know. सो यहाँ पे अल्जारी जोसेफ एक अच्छी चॉइस बन जाएंगे। हेड टू हेड सेक्शन अगर आप जो यहाँ पे निकालते हो तो ज़रूर उसमें अच्छा किया है, दो मैचेस खेले बेसिकली उसमें अच्छे छः विकेट्स निकाले। सेफ स्मॉली के लिए कैप्टन है, वाइस कैप्टन है एविन लुइस, रस्टन चेज और डेविड वीजे, इनके साथ आप जा सकते हो। जनता सारी इनके साथ जा रही है, आप भी आराम से सेफ चॉइसेस में से जा सकते हो। वीजे वीजे का जो खास करके सेकंड इनिंग वाला फैक्टर है वो ध्यान में रखना, सेकंड इनिंग में ज़्यादा बेटर कैप्टन वाइस कैप्टन हो सकते हैं as compare to first inning. So ये चीज़ है। और लेविस भी चेज करते हुए ही अच्छा करते हैं, ये चीज़ याद रखो। चेज आप जो है स्मॉल लीग में बिल्कुल कैप्टन लेके जा सकते हो because batting bowling दोनों से इस वेन्यू पर अच्छा किया है इस सीजन। रिस्की ऑप्शंस में से फ्लेचर पहला बैटिंग करे तो ज़रूर रिकमेंड करूंगा, और ड्वेन ब्रावो लास्ट मैच में अच्छे लगे हैं बैटिंग से भी और बॉलिंग करे तो ज़रूर वहां पे विकेट निकालेंगे, तो ज़रूर ट्राई कर सकते हो। फैफ डुप्लेसी अगर पहला बैटिंग करते हैं और लाइनअप में आते हैं तभी आप ज़रूर ट्राई करना पहला बैटिंग करते हुए, खास करके डुप्लेसी ज़रूर कैप्टन वाइस कैप्टन के मटेरियल रहेंगे। Then उसके बाद ग्रैंड लीग के कुछ चॉइसेस जो बहुत कम लोगों ने पिक किए हैं, Fabian Allen I don't know, Dominic Drakes आप स्मॉल लीग में लेके जाओ, लेकिन ग्रैंड लीग में तो एटलीस्ट आप फैबियन एलन के साथ जो मैं इवन स्मॉल लीग में लेके जा रहा हूँ, लेकिन आप ग्रैंड लीग में ज़रूर ट्राई करो क्योंकि बंदा फील्डिंग से ही पॉइंट आपको दे सकता है। जो चार मैच चार विकेट जो जो एलन ने लिए थे उसके चालीस पॉइंट उनको कुल मिला के मिले हैं मैच के, वो ऐसे ही कुछ ये पॉइंट्स दे सकते हैं। फील्डिंग बहुत अच्छे करते हैं और अच्छे स्पॉट्स पे फील्डिंग करते हैं, तो ज़रूर ये आपके पॉइंट्स वहाँ पे भी जोड़ेंगे। बॉलिंग भी करेंगे थोड़ी बहुत तो वहाँ पे पॉइंट जोड़ेंगे, और बैटिंग आ जाती है तो अच्छी खासी हिटिंग कर सकते हैं। सो ये एक आपके लिए पैकेज है। Then उसके बाद क्वार्टरल ज़रूर ऑफ कलर लग रहे हैं लेकिन ज़रूर ट्राई किए जा सकते हैं ग्रैंड लीग में, इस वेन्यू पे रिकॉर्ड ठीक ठाक है उनका। और उसके बाद शर्फन रुदरफोर्ड मैंने बोल दिया, चेस करते समय रुदरफोर्ड अगर आप ऊपर से ड्रॉप कर रहे हो यहाँ पे लेविस या जो है गेल और जो है पे डसिल्वा, तो ज़रूर आप रुदरफोर्ड ज़रूर ले सकते हो। ओके, रुदरफोर्ड और ब्रावो ज़रूर ले लेना उस सिनेरियो में। ओके सो वीडियो थोड़ा लंबा ज़रूर हो गया है, लेकिन ज़रूर पूरा वीडियो जिसने भी देखा होगा उसको काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी। अब मेरी जो टीम है वो काफ़ी हद तक मैंने बैलेंस रखने का ट्राई किया है। अब यहाँ पे अगर चाहो तो आप फैबियन एलन की जगह एक जो मैं चेंजेस बोल रहा हूँ, फैबियन एलन की जगह डोमिनिक ड्रेकेस ले सकते हो, और उसके बाद आप चाहो तो यहाँ पे चेंजेस कर सकते हो बॉलिंग सेक्शन से नसीम शाह ड्रॉप करके आप कोई और प्लेयर पिक कर सकते हो, because credit ज़्यादा इस मैच में नहीं है। सो इसी वजह से जो लिमिटेड क्रेडिट्स हैं उन्हीं में से प्लेयर्स को चूज़ करना होगा। अब डेविड वीजे मैं रखना तो नहीं चाहता था, लेकिन फिर भी मेरे को हार्शली जो है यहाँ पे मेरे को देख के लग रहा है कि रखना ही पड़ेगा।
सो ज़रूर ये जो है डेविड वीजे ला भाई पाँच पाँच विकेट निकाल रहा है बंदा, तो ज़्यादा रिस्क भी नहीं ले सकते। लेकिन पहला बॉलिंग करे तो मैं पक्का ड्रॉप करूँगा, ये चीज़ मैं बता रहा हूँ। मैं जितना भी स्मॉल लीग में रिस्क लेके ही खेलता हूँ तो ज़रूर मैं इनको ड्रॉप करूँगा पहला बॉलिंग करे तो, because records तो नहीं है तो एविडेंस ज़्यादा नहीं है, तो हम ज़्यादा इनके भरोसे भी नहीं रह सकते। चार ही ओवर मिलेंगे और उसमें पाँच पाँच विकेट हर बार निकालेंगे, ये हो नहीं सकता। एक आध विकेट निकाल ले तो वो कवर दूसरा बॉलर आपका कर सकता है जो इनकी जगह लोगे, लेकिन साढ़े आठ क्रेडिट में कोई भी लेके आप उस सिनेरियो में जो है फैबियन एलन की जगह चाहो तो आप यहाँ पे क्रिस गेल ले सकते हो। अगर डुप्लेसी नहीं खेले तो उनकी जगह भी क्रिस गेल ले सकते हो। ये आपके लिए ईजी चॉइस और स्मॉल लीग में सेफ हो जाएंगे आप, तो ज़रूर ये ट्राई कर सकते हो। सी वी सी चॉइसेस मैंने ऑलरेडी आपको बता दिए हैं। और बॉलिंग सेक्शन में प्लेयर्स आपके पास जो है डोमिनिक ड्रेकेस मैं बेसिकली बता रहा हूँ, फैबियन एलन की जगह स्मॉल लीग में आप सेफ होने के लिए रख ज़रूर लेना, because अच्छी बॉलिंग करा है, बहुत अच्छी रिदम में लग रहे हैं, तो डोमिनिक ड्रेकेस ऑप्शन है। शेल्डन कॉटरल मैंने रखा हुआ है, आप चाहो तो फवाद अहमद स्पिनर जो भी रख करेगा उसको ज़रूर लेना, जगेसार या जो है जगेसार पहला बॉलिंग करे उनको ज़रूर ट्राई कर सकते हो, या ज़रूर जो है फवाद अहमद बॉलिंग करे तो उनको ट्राई कर सकते हो। दोनों ऑप्शन आपके पास हैं, तो आप चाहो तो कॉटरल की जगह ले सकते हो। मैं एज ऑफ now pacers के ऊपर थोड़ा बहुत जो है यहाँ पे भरोसा रख के उनको ट्राई कर रहा हूँ टीम में। तो सेमीफाइनल मैचेस हैं, स्पिनर्स को ज़्यादा पिटाई पड़ सकती है, वेस्ट इंडीज़ के बैट्समैन आगे तो भाई आप पता ही है वेस्ट इंडीज़ के बैट्समैन स्पिनर को कितना अच्छा खेलते हैं। सो इसी वजह से आप ट्राई ज़रूर कर सकते हो। सो, ये प्लेयर्स हैं, ये चॉइसेस हैं। फर्दर मेरी जो फाइनल टीम होगी आपको telegram पे मिलेगी, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाला हुआ है, वहाँ से आप ज़रूर जो पहुँच जाना। आपको गिव अवे के रिजल्ट्स भी वहीं पे मिलेंगे, गिव अवे अनाउंसमेंट भी वहीं पे मिलेंगे, सारा कुछ जो है मोस्ट ऑफ the action होगा। आप मिस कर रहे हो तो ज़रूर डिस्क्रिप्शन के लिंक से आप पहले पहुंच सकते हो, वहीं पे आपको सारा जो है फन जो मोजो है वो सब वहीं पे मिलने वाला है। सो that's it, यहीं पे जो है इस वीडियो को रैपअप करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और अपडेट्स के साथ, और जो है I P L की वीडियोस आएंगी प्रॉब्ली उसके बाद, तो ज़रूर जब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Until then tata bye bye, take care and love you three thousand.